Hi friends, welcome to Chetna's kitchen. तो आज हम बनाएँगे प्याज की बहुत ही स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा।
गर्मियों की सबसे स्पेशल रेसिपी जो सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। जब फ्रेंड्स घर में कोई सब्ज़ी नहीं हो तो प्याज हमारे घर में हर टाइम अवेलेबल होती है। आज हम बनाएँगे प्याज की सब्ज़ी जो इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ना कि सब हैरान रह जाएँगे और बच्चे और बड़े बहुत ही चाव से खाएँगे। तो बस सबसे पहले मैंने यहाँ पे प्याज कट कर लेना है। इधर कढ़ाई की तरफ़ चलते हैं। कढ़ाई में डालेंगे तेल सरसों का। तेल के गर्म होने के बाद में जीरा डालेंगे। गाइज़ ये रेसिपी बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है इसको बनाने में और फटाफट से सिर्फ तीन से चार मिनट में बन के तैयार हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे प्याज डाल दिए हैं कटे हुए और प्याज को हमें अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। बस इसके अंदर मैं और कुछ भी नहीं डालने वाली हूँ, टमाटर, हरी मिर्ची कुछ भी, सिर्फ प्याज की ही सब्ज़ी बनाएँगे और इतनी अच्छी बनती है ना ये प्याज की सब्ज़ी, बहुत अच्छी बनती है और गर्मियों में बहुत अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। तो अगर आपने ट्राई किया है तो आपको ज़रूर पता है, नहीं किया तो आप ट्राई करना, बहुत अच्छी बनती है। तो बस आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाला, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया हमने यहाँ पे, एक छोटी चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर और नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो बस अब हमें सभी मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है और इसको पका लेना है। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो टू मीडियम ही रखना है। मीडियम फ्लेम पे हमें इसको पकाना है ताकि प्याज के अंदर भी बहुत सारा पानी होता है, उसकी वजह से मसाले वो पक जाएँगे। बट मैं इसमें थोड़ी सी ग्रेवी चाहूँगी, इसके लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालना चाहूँगी, लेकिन हमें मसालों को पकने के बाद में पानी डालना है। तो यहाँ पे आप चाहो तो गैस का फ्लेम हाई भी कर सकते हो, बट मैंने फुल हाई नहीं किया है। इस तरीके से सभी मसाले हम वो कोटेड हो चुके हैं प्याज के साथ और काफ़ी अच्छा सा इसमें कलर भी आ चुका है। ये सब्ज़ी आपको ग्रेवी वाली चाहिए या सूखी सब्ज़ी आप पे डिपेंड है। अगर आपको सूखी चाहिए तो आप इसमें बिल्कुल भी पानी मत डालिए, ऐसे ही पका लीजिए गैस का फ्लेम कम करके ढक्कन लगा के। बट मुझे चाहिए थी इसके अंदर ग्रेवी, तो मैंने इसके अंदर आधा गिलास पानी डाला और अच्छे से मिक्स कर दिया और पकने देते हैं इसको। तो ये देखिए ढक्कन लगाया और पकने देते हैं इसको दो से तीन मिनट तक। इसके बाद में हमारी सब्ज़ी है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ढक्कन हटा दिया और ये देखिए फ्रेंड्स इतनी अच्छी सब्ज़ी बनी है ना, बहुत अच्छी सब्ज़ी। मेरे घर में बहुत पसंद है ये सबको और गर्मियों में अक्सर ये बनाते रहते हैं और बहुत अच्छी भी लगती है सबको और बनाने में बहुत ही आसान है, बिना किसी झंझट के। इसमें लहसुन, टमाटर, हरी मिर्ची की किसी की भी आवश्यकता नहीं है। तो इसको अलग बर्तन में निकाल देते हैं। चटपटी सी और मसालेदार सी हमारी बिल्कुल नॉर्मल प्याज की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बिना किसी झंझट के सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। तो जब भी आपके घर में सब्ज़ी ना हो या फिर आपको टेंशन हो कि किस चीज़ की सब्ज़ी बनाएं, कोई सब्ज़ी नहीं है घर में और बनानी भी है, तो आप ये सब्ज़ी बनाइएगा। उसके बाद में देखना आपके जो घर वाले हैं वो उंगलियां चाटते ही रह जाएंगे। इतनी शानदार सब्ज़ी बनती है ये और बनाने का तरीका आपने देखा ही है, बहुत ही आसान है, बिना किसी मेहनत के सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। तो बस तैयार है आज की हमारी चटपटी मसालेदार सी और बहुत ही सिंपल तरीके से बनने वाली प्याज की सब्ज़ी गर्मियों की सबसे स्पेशल रेसिपी है। तो ओके फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन, एक मैसेज आप तक पहुंच जाए। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगी, चाहे बच्चे हो या फिर बड़े हो, सबको बहुत ही पसंद आएगी क्योंकि बहुत अच्छी बनती है ये और बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है। तो ये देखिए इसका कलर कितना प्यारा आया है, मतलब दिखने से ही हमें अच्छा लग रहा है कि बहुत अच्छी बनी है ये सब्ज़ी, पता चल जाता है दिखने से ही कि वो चीज़ कैसी है। तो बस तैयार है आज की हमारी चटपटी और मसालेदार सी प्याज की सब्ज़ी, जो गर्मियों की सबसे स्पेशल रेसिपी मानी जाती है। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।